Hello नमस्कार friends, my name is Rohit Singh, you are watching my official YouTube channel Battle for SSC for better preparations. आज हम लोग करने जा रहे हैं previous year questions UP B.Ed प्रवेश परीक्षा के लिए। ठीक है, ये क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशंस में रिपीट हो सकते हैं, बहुत अधिक चांसेस हैं, तो डेफिनेटली आप सभी क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ेंगे एंड I hope आपको क्वेश्चंस पसंद आएंगे और ये वीडियो भी आपको पसंद आएगा। और पहली बार चैनल पे आते हैं डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको बेनिफिट पहुंचेगा। आइए क्वेश्चन करते हैं। पॉकेट वीडियो में भारत के राष्ट्रपति किस विधेयक को कितने समय के लिए अपने पास रख सकते हैं? ये क्वेश्चन कई बार मैंने करवाया है। देखिए, पॉकेट वीडियो होता क्या है? भारत का प्रेसिडेंट होता है, उसके पास ये राइट्स है, उसके पास ये अधिकार है। कौन सा अधिकार? Pocket veto. Pocket veto का अधिकार है। इसमें राष्ट्रपति करता क्या है, कोई भी विधेयक अगर राष्ट्रपति के पास गया तो राष्ट्रपति ना तो अपना समर्थन दिखाता है और ना ही असमर्थन दिखाता है। मतलब उस विधेयक को अपने जेब के अंदर रख लेता है। पॉकेट मतलब जेब, पॉकेट वीटो। तो उसका ये अधिकार है कि वो उसमें कोई भी जवाब नहीं देना चाहता है तो वो जवाब नहीं दे सकता है, ना वो हाँ कहता है और ना वो ना कहता है। ठीक है, और इसमें कोई निश्चित काल, देखिए ये अधिकार तो बन गया लेकिन इसमें कोई निश्चित काल नहीं बताया गया कि भाई राष्ट्रपति का ये अधिकार 6 माह के लिए रहेगा या 1 माह के लिए रहेगा या 12 माह के लिए रहेगा, ऐसा कुछ बोला ही नहीं गया संविधान में। तो ये अधिकार अब राष्ट्रपति के पास आ गया कि वह अनिश्चित काल के रख सके। ऐसा अमूमन होता नहीं है, लेकिन एक बार हुआ है। कब हुआ है ये आपको जरूर याद रखना, क्योंकि अभी तक एक ही बार हुआ है 1986 में। 1986 में उस समय के जो राष्ट्रपति थे, राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह, उन्होंने भारतीय डाक विभाग का विधेयक था, उस पर उन्होंने पॉकेट वीडियो का अपना अधिकार किया था। ठीक है, तो प्रयोग किया था, अपने अधिकार का प्रयोग किया था। तो वही वाली बात है। I hope आपको समझ में आ गया होगा पूरा क्वेश्चन। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। राष्ट्रपति का पद कितने समय के लिए रिक्त रह सकता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है और I hope आपकी सबको पता होगा, 6 माह के लिए। ठीक है, आर्टिकल अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद 62 में ये कहा गया है, जाती है या राष्ट्रपति अपने पद त्याग देता है या पद से हटाया जाता है, महाभियोग लगा के राष्ट्रपति को हटा देते हैं, तो उस स्थिति में 6 माह के अंदर भैया उनका पोस्ट पोजीशन भरना है। ठीक है, 6 माह के भीतर उनका स्थान कोई न कोई को देना है। तो ये आपका अधिकार है, आर्टिकल 62 में ये कहा गया है राष्ट्रपति के संदर्भ में। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। भारत की किस संवैधानिक अधिकार में अधिनियम में मतदान करने की आयु घटाकर 21 वर्ष से भैया 18 वर्ष कर दिया गया है? तो कौन से संविधान संशोधन में?
काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन रिपीट होता है हर एक एग्जाम में। भैया 61वां संविधान संशोधन, 61वां संविधान संशोधन 1989 के दौरान लोकसभा तथा राज्यसभा राज्य विधानसभाओं के चुनाव में मतदान करने की अनुमति। फिर से सुन लीजिए, लोकसभा और राज्य के विधानसभाओं के चुनाव में मतदान करने की न्यूनतम आयु पहले 21 वर्ष थी, उसको घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। और यह कौन से अनुच्छेद में किया गया? अनुच्छेद 326, मतलब अनुच्छेद 326 में संशोधन के द्वारा ऐसा किया गया था। बात समझ में आ रही है? अनुच्छेद 326, अनुच्छेद 326 लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव से संबंधित है। ओके डियर, चलिए मूव करते हैं अनदर क्वेश्चन। किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी को पूरी तरह समाप्त कर दिया गया तथा भारत पर ब्रिटिश सरकार का पूर्णतः अधिकार हो गया? एवरग्रीन क्वेश्चन है भाई, एवरग्रीन क्वेश्चन। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन सबको पता है, 1757 कब से प्रारंभ हुआ था भैया? 1757 से आरंभ होता है, स्टार्ट होता है। और कब तक चलता है ईस्ट इंडिया कंपनी? 1857, 1857 मान के चलिए 100 साल। उसके बाद 1857 में आप लोग को पता होगा कि विद्रोह हुआ, ठीक है, 1857 की क्रांति आप लोग को पता है ना। तो 1857 में भारतीय विद्रोह के बाद 1858 कब भाई साहब? 1858। 1858 के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म हो गई और ब्रिटिश सरकार, ठीक है, ब्रिटिश सरकार का प्रत्यक्ष नियंत्रण हो गया, मतलब डायरेक्ट अब भारत पर उन्होंने नियंत्रण कर लिया। क्लियर है? समझ में आया? भारत की पूरी संपत्ति, प्रशासनिक शक्ति और सशस्त्र सेना ब्रिटिश सरकार उस पर नियंत्रण कर लिया था। कब किया? 1858 में। एंड I hope आप क्लियर हो गया होगा डाउट्स। किस स्थान पे हड़प्पन समय के रथ की प्रतिमा प्राप्त है, कहां पर? My dear friends, ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का एक जिला है जिसको बोलते हैं अहमदनगर। तो अहमदनगर जिले में एक स्थान है दैमाबाद, तो वहां पर निकला था। समझ में आया? चलो मूव करें, आइए 31। वर्गीकरण की कैरोलस लीनियस प्रणाली है। तो भैया किस पे थी ये प्रणाली? ये प्रणाली थी द्विपद। किस पर थी? द्विपद। क्लियर है? एंड I hope आपको क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट, जल का सर्वाधिक घनत्व किस पर होता है? जल का सर्वाधिक घनत्व किस पर होता है? 100 degree Celsius, 0, 4 degree, 273। Right answer क्या बनेगा? याद रखना 4 डिग्री सेल्सियस। जल का सर्वाधिक घनत्व होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर। ओके, लघु ज्वार भाटा होते हैं भैया, लघु ज्वार भाटा होते हैं, कैसे होते हैं? दुर्बल। याद रखिए लघु ज्वार भाटा होते हैं दुर्बल। आइए मूव करें next question, 38 number question, Sahara Africa के किस हिस्से में स्थित है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योग्राफी का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक माना जाता है। सहारा जो रेगिस्तान है, सहारा अफ्रीका के किस हिस्से में है? सहारा रेगिस्तान अफ्रीका के किस हिस्से में है my dear friends? याद रखिए उत्तरी हिस्से पर है, ठीक है। 39 नंबर क्वेश्चन, 1488 ईस्वी में किसने Cape of Good Hope की खोज की थी? बताइए डियर, काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो क्या पुर्तगाली यात्री थे, उनका नाम था बार्थोलोम्यो डायस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से मार्क करेंगे। ओके, 1487 अफ्रीका में केप ऑफ गुड होप की खोज की थी। क्लियर है? ओके, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 40 नंबर, एशियाई गेम्स की मेजबानी करने वाला पहला देश बताइए जरा, पहला देश बताइए कौन था? हमारा देश था भारत। एशियाई गेम्स की मेजबानी करने वाला भारत पहला देश था। कब आयोजित हुआ था? 1951 में। नेक्स्ट, पंचतंत्र की कथाओं का संकलन किसने किया था? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। पंचतंत्र विष्णु शर्मा, यानी ये क्वेश्चन इतना कॉमन है कि सबको रटा हुआ होता है भैया, पंचतंत्र विष्णु शर्मा। अच्छा, इसमें जो पंचतंत्र था इसमें किस चीज़ के बारे में लिखा गया है? विष्णु शर्मा जी ने किस चीज़ के बारे में लिखा था? तो इसमें भैया जीव जंतुओं से संबंधित है, ठीक है, किससे? जीव जंतुओं से संबंधित उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं 42 नंबर क्वेश्चन, साबुन कपड़ों की बेहतर सफाई में क्यों सहायक होती है? बताइए जनाब, साबुन कपड़ों की बेहतर सफाई में क्यों सहायक होती है? याद रखेंगे, ऑल टाइम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह घोल के पृष्ठीय तनन को कम करता है, इसीलिए जो साबुन होता है वो कपड़ों की बेहतर सफाई कर पाता है।
ठीक है, किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफा निर्मित किया गया था? याद रखिए गुप्त काल, Gupta dynasty. Okay, Gupta dynasty. जो अजंता की गुफा है यह कहां पर है? यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। ठीक है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। और यह बौद्ध काट कर इसमें किसका निर्माण किया गया है? बौद्ध स्मारकों का निर्माण किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपसे 3-4 तरीके से बनता है, इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सही है कि 3-4 तरीके से बनता है। पहले तो ये पूछ लेता है कि अजंता की गुफा में किसका स्मारक है भैया, तो बौद्ध धर्म का। कई सारे ऑप्शन दे देगा आपको, तो याद रखिए बौद्ध धर्म। और किस डायनेस्टी में बनाया गया, तो पर है, तो महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र कहाँ पर है? औरंगाबाद, महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। ऐसे क्वेश्चन आपके बन जाता है। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, किसी अर्थव्यवस्था में उत्कर्ष अवस्था का अर्थ बताइए। किसी अर्थव्यवस्था में उत्कर्ष अवस्था का अर्थ भैया क्या होता है? उत्कर्ष अवस्था का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है स्थिर वृद्धि प्रारंभ की होती है, स्थिर वृद्धि प्रारंभ की होती है। उत्कर्ष अवस्था का मतलब यही होता है। ठीक है, क्लियर है। आइए नेक्स्ट चलते हैं। मुद्रा स्फीति को रोकने के लिए कौन सा सरकार द्वारा किया जाने वाला एक उपाय नहीं है? मुद्रा स्फीति को रोकने के लिए कौन सा सरकार द्वारा किए जाने वाला एक उपाय नहीं है? उपभोग में बढ़ोतरी। ठीक है, उपभोग में बढ़ोतरी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है स्वेज नहर। स्वेज नहर निम्नलिखित में से किन जल निकायों को जोड़ती है? स्वेज नहर किन जल निकायों को जोड़ती है? ये जोड़ती है, याद रखेंगे, भूमध्य सागर तथा लाल सागर। किसको? सागर और लाल सागर। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य थल सीमा साझा नहीं करता है? थल सीमा, अंतरराष्ट्रीय थल सीमा साझा नहीं करता है, तो कौन सा राज्य है? भारत का कौन सा राज्य है? याद रखेंगे मध्य प्रदेश। ठीक है, एमपी इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं साझा करता है। ओके, आइए नेक्स्ट करते हैं। निम्नलिखित में से किस शहर में विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्री तट स्थित है? विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्री तट स्थित है, कहां पर स्थित है भैया? चेन्नई में स्थित है। ठीक है, कहां पर स्थित है? चेन्नई।
आइए नेक्स्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन ऑक्सीजन रहित मानव रक्त मानव शरीर के विभिन्न भागों से हृदय में लाता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है और आसान, नसें, ठीक है, नसें। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक गर्म रक्त वाला जानवर है? गर्म रक्त वाला जानवर कौन सा है? कौन सा है डियर? बंदर, ठीक है, बंदर एक गर्म रक्त वाला जानवर होता है। इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में पूछा गया ये क्वेश्चन। एंड I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। थोड़ा सा नॉइस अभी हुआ क्योंकि, एंड अगर वीडियो पसंद आता है डेफिनेटली आप लाइक कर सकते हैं, चैनल से जुड़ सकते हैं। Thank you for watching this video. Next video में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स।